आज चंदर शेखर आजाद की सपुन्नि भूमी का दर्शन करके मैं स्वेम को कृतार थनोभव करता हूँ जहां चंदर शेखर आजाद के पिताश्री सीताराम तिवारी का जन्म हुआ वो जगय बदर का उन नाओं में पढ़ती है वहां में पहले जा चुका उनके पैत्रिक घर में भी गया था और तब से उसे बहुत पहले अर्से से मैं भावरा का नाम सुन रहा था यहां आकर के जो मैंने देखा है नजारा मानो वो चंदर सेखर की एक नहीं अनेकों सहसरों आत्में आप सब के भीतर जन्म लेकर के इस भारत भूमी के उतकर्ष के लिए मानो प्रकट हो चुकी लोग कहते हैं देश सोया हुआ इसमें कुछ बदला नहीं जा सकता मैं सुबह तीन बजे से लेकर के दस बजे तक देखता हूँ कि देश अब जागा हुआ इसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता मैं कहा रहा था देश में प्रश्ण बाहत गहरे हैं जिस समय चंदर सेखर राजगुरू सकदेव भगत सिंग पंडित रामप्रसाद बिश्मिल असफाक उल्लाखा ये आजादी के लिए संघर्श कर रहे थे और दिनों भी चुनोतियां कम नहीं थी एक तरफ वो अंग्रेज मेरिका जिनका सतर से ज़्यादा देशों में सामराज्य था और क्रांतिकारियों के साथ खड़े होने की सजा होती थी फांसी आजिवन कारावास इसलिए उनके साथ खड़े रहने की कोई हिम्मत नहीं कर पाता था और उस समय भी वो लोग कितने दिवाने थे कितने जज़बाती थे और एक साधारन से घर में आजाद कुटिया का नजारा आप सबने तो अपने आँखों से देखा है मैं तो उसमें कोई चित्र में ही देख पाया हूँ एक साधारन से परिवार में पैदा हुआ चंदर शेखर आजाद जिसके पिता एक बाग में एक माली की नोगरी करते थे मां एक साधारन ग्रिहनी लेकिन इमानदारी का जज़बा देखिए आर्थी का हालात इतनी खराब थी घर की कि एक बार मैंने सुना है कि मा जगरानी वो पड़ोस के घर से नमक लेकर के आ गई जब चंदर शेखर आजाद के पिता सितराम तिवारी कोई पता लगा कि पड़ोस के घर से नमक लेकर के आ गई है तुरंत वापस भेजा कि हमारे पास जितना हैम उसमें गुजारा कर लेंगे हमें किसी के दूसरे के घर की उधारी नहीं चाहिए माने गड़ी भी हो सकती है लेकिन दिल में कितना स्वावी मान मैंने सुनाए कि एक बार चंदरशेखर आजाद उस बाग से कुछ आम तोड़ लाये थे जिसकी रखवाली करते थे चंदरशेखर के पिता जब उनको पता लगा तो बुरी तरह से उनको लताड़ा दंड़ दिया कि खबरदार आगे से जिंदगी में कभी ऐसी बूल मत करना कितने होची असूल थे उन लोगों के और एक साधारन से परिवार में पैदा हुआ उचंदरशेखर आजाद सारे करन्तिकारियों का नित्रत्व किया करता था भगत सिंग को भी कही बार उन्होंने बचाया और सारे करन्तिकारियों में सबसे बलवान सबसे सदाचारी और सबसे उचा संकल्प वाला को यदि करांती का रही था तो उसका नाम चंदर शिखर आजात था घर की तरफ कभी देखा ही नहीं मेरे देश का क्या होगा, मेरे देश वासिव का क्या होगा आदमे सबसे ज़्यादा अपने जंदगी से महबत करता है अपना सब कुछ दाओं पर लगा कर कि खुद को बचाता है और उन्होंने अपना सब कुछ दाओं पर लगा कर कि देश को बचाने का संकल्प लिया कितने उचे थे उनके भाव कितने उचे थे उनके विचार कितने उचे थे उनके संकल्प, कितने उचे थे उनके जज़बाद, और कितने विद्रों के आग से वो धदक रहे थे, इसको तो आज हम सोचते हैं, तो हम उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं। साथ लाग से ज़्यादा वीर विरांगनाओं ने अपने शाहदा देख अपने प्राणों के आहोती देकर किस देश को आजादी दिलाई। जबकि उनके उपर 27 वारेंट थे, जहांसी के बड़े पुलिस अधिकारी की गाड़ी चला रहे हैं। इस मामले में उनके साहस का, कोई उनके सौड़े का कोई दूसरा उधार नहीं। ऐसे उस माहान करन्तिकारी की सधर्टी पर आप लोग रहते हैं। 32 मिनट तक, 80 सी जादा पुलिस वालों के साथ, जिदी कोई अकेला लड़ने का जज़बा रखता है, तो चंदरशिक खरा जाते हैं। उनकी शाहदत को सलाम करने के लिए, उनकी बलिदान को, उनकी कुर्बानी को प्रणाम करने के लिए, मेरे लिए हो सकता है, आपके लिए आपकी जनमभूमी हों किसी के लिए, या उनकी करमभूमी हों किसी के लिए, उनके लिए व्यापार का सानहा, मेरे लिए तो ये धाम पवित्र हैं मेरे लिए भावरा एक महातीर्थ है और इसकी मिट्टी पर स्वयम को पाकर इसकी मिट्टी को अपने माथे सिस लगा कर कि मैं अपने आपको कृतार तनुबाव करता हूँ